आजका जो स्टॉक रवाज सूब्रोस लिमिटेड है सूब्रोस मतलब सूरी फैमिली ने ये स्टार्ट किया था ये कंपनी और 1985 में ये कंपनी स्टार्ट हुई भी और एर कंडिशनिंग की ऑटो एर कंडिशनिंग के वहतरीन कंपनी है इन फैक्ट देखे आप 1985 में 15,000 AC युनिट्स की केपैसिटे से स्टार्ट करके आज 15,000,000 AC किट्स बनाने वाली एक वहतरीन कंपनी है और सबसे बढ़िया बात है इसमें 36-37 तो सूरी फैमिली की है उसके बाद 20 परसेंट ओनर्शिप देंसो कॉर्पोरेशन की थी और 12 परसे अगर देखू तो बैतरीन है इंडिया की देखे सबसे बड़ी ऑटोमोटीव कंडेसर्स बनाने वाली कंपनी भी है और पिछले कुछ सालों में कंपनी का परफॉर्मेंस बहुत जबर्दस रहा है और मार्केट पोजिशन बहुत स्ट्रॉंग है इसमें कोई दोराय ही ही न सबसे बड़ा प्लेयर है और टेकनिकल कोलाप्रेशन की वज़े से इनको काफी बड़ा फाइदा मिलता है फिर मारुत सुजुकी के साथ वो होने से उनको एक अच्छा क्लाइंटील का बेस भी मिल गया है तो अगर मैं फंडामेंटल्स पर आता हूं तो आप देखिए यह 22 के परसेंटेज मतलब 22 परसेंट के लगभा की प्रॉफिट की काईगर रही है पिछले 5 साल की और 9 से 10 परसेंट की ग्रोथ की काईगर रही है और उस सेल्स की और उसके सामने डेट्स को इन्होंने कंटिनियूसली कम किया है काफी जो मुझे बहुत इंपॉर्टन फेक इंपॉर्टन फेक्टर फेक्रोंट परसेंट परसेंट जो कि मैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन ली जो भी स्टॉक शिला रहा हूं वहां देख रहा हूं तो सैटेंबर और डिसंबर के रिजाल्स बहुत अच्छे थे और डिसांबर उनिस में अगर तेरह रोड करोड तो उसके सामने December 20 में 27 करोड का पैठ है So which is like almost double से भी जादा है और शेरोल्डिंग देख रहा था में कमनी की स्टेकोल्डिंग तो DII ने बढ़ाई है करीब साड़े 10% जो साड़े 8% साड़े 9% से साड़े 10% इस परजेंट में किया है और मुझे लगता कि स्टॉक को बिल्कुल लेना चाहिए इन लेवल्स पे और काफी स्टॉंग हैंड्स में ये स्टॉक जा रहा है और इन लेवल्स पे लेके 360-370 का टार्गेट लगा है आने वाले 6-9 मेने के लिए चे से 9 मेने की सुब्रोस में करें खरीदारी ये है राय आपके लिए जेन साब के तरफ से जेम्स के तरफ पर जेन साब एक बर बताएं टार्गेट के लिए वापस 307-370 360-370 के लिए करें सुब्रोस में खरीदारी आज ऑटो स्टॉक्स हैं बरपूर तेजी में और ऑटो स्टॉक्स के साथ अब ऑटो एंस्टॉरी स्टॉक्स में भी तेजी बनने के पूरे-पूरे आसार आपके लिए आते भी दिख रहे है तो यह है जेन साब किराए